सुबह जल्दी उठना समेरे साथ बोलो फिर पांसाथ बात बहुत जरूरी है लाश्र की माता भूमिही सब बोलो माता भूमिही पुत्रोहं प्रथिव्याहा मात्री देवो भवा मात्री देवो भवा पित्री देवो भवा आचार्य देवो भवा अतिथी देवो भवा राश्र देवो भवा मैं सुबह उठते ही न सबसे पहले ऐसे धर्ति माता को उठते ही मेरा नियम है, ऐसे ही, बच्पन में मानने सिखाया था सबसे पहले मैं धर्ती माता को प्रणाम करता हूँ और संकल्प लेता हूँ कि जब तक मेरे शरीर में खोन की आखरी बुंद रहेगी भारत माता के साथ धोखा और गद्दारी नहीं करूँगा भारत माता का यश गोराओ बढ़ाओंगा दूसरा माता पिता को प्रणाम करता हूँ सन्यासी हो करके भी माता पिता ऐसे प्रतेक्ष तो मिलते नहीं लेकिन माता पिता इस धर्ती के भगवान है, उन्होंने हमें जर्म दिया है फिर गुरू सत्ता रिष्ची सत्ता को प्रणाम करता हूँ आप लोग सुबह उठके ऐसे प्रणाम करके पानी पीना सुबह उठके क्या पीना बोलो पानी पीना इसे सैकडू बिमारी नहीं होती है भी पी नहीं होता है, हाट की प्रब्लम नहीं होती है इसे पेट की गया, SACDT, बवासीर की बीमारी, चमडी की बीमारी नहीं होती है, बहुत बीमारी नहीं होती है सुबह उठके क्या पीना बोलो पानी फिर नास्ता हलका करना खाना चबा चबा के खाना खाने के एक घंटे बाद पानी पीना दूद के साथ नमक नहीं खाना रात को दही मत खाना बिहार में तीनू टाइम दही छास खाते हैं सुबह दोपैर शाम शामवाला बंद कर दो इसे जोडों में दार्द और एरलिजी का प्रोब्लम और बहुत सा ओटोमेंड डिजीज होता है छोड़ छोड़ चीज़ों का ध्यान रखो वाद का बिमारी है तो खटी चीज नहीं खाना पित का बिमारी है तो चिकनी चीज और ठंडी चीज मत खाना छोटी छोटी चीजों का ध्यान देना और एक चीज जरूर करना दो मिनट ऐसे ताली बजाना यहां से थाइराइड, यहां से किड्नी, यहां से सूगर यहां से हाट, यहां से आँक, यहां से कान यह पूरा यहां से आँक यहां से कान यहां से फेफडा यहां से पेट यह साब बिमारी ठीक हो जाता है दो मिनट ऐसे ताली के साथ गाओ देखो ऐसा दो मिनट ताली के साथ ऐसे ऐसे जोर से बजा लो ऐसे ऐसे दो मिनट ताली बजा लो गे तो इससे बहुत सि बिमारी दूर हो जाते है तो रोज सुबह उठते हो कोई दोड़ता है कोई रनिँंक करता है कोई वाग करता है वैसे देखो रनिंग करने से वाग करने से, जिम जाने से किसी भी प्रकार की फिजिकल एक्टिवटी से सब सच जाए योग सूरी रमसकार करो, दन बैठा के लगाओ, प्रणायम करो, आसन ध्यान करो, दो मिनट ऐसे करना, फिर एक बार हाँथ उटा करके हसके दिखाओ, फिर से एक बार, जोर से, ऐसा हसने से, सब भी बारी दूर होती है, जो दुखी रहते, नाराज रहते, परिशान रहते, उ नेकिटिव थौट्स, नेकिटिव इमोशन, नेकिटिव एक्षन, इनेक्षन, रोंग एक्षन में रहते हैं, उनको जीवन में बहुत प्रोब्लम होती है, तो खुश रहना, मुस्कराते रहना, भगवान ने मनुश्य बना दिया, एक आदमी के शरीर की कीमत कम से कम 400-500 करो रुपए का एक आदमी है, दिमाग तो बेश किमती है, इसकी तो कोई किमती नहीं है, अब इतना भगवान से पा करके फिर भी तुम दुखी हो करके जी हो, खुश रहो, हसो, मुस्कुराओ और अच्छ अच्छे काम करो